हाय गाइस रिबुक्स पर चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में आप लोगों को मैं और एक लोन एप्लीकेशन का review दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Kredit apple. तो कैसे एक नया एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन की डाउनलोडिंग है टेन के प्लस और रेटिंग है टू पॉइंट सिक्स। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन थ्री थाउजेंड से लेकर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है और टेन डे प्रोवाइड करता है नाइन्टी वन डेज से लेकर वन हंड्रेड एटी डेज तक। और इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट है ट्वेल्व परसेंट से लेकर थर्टी सिक्स परसेंट। और गाइस इस एप्लीकेशन की एलिजिबिलिटी की बात करें तो इंडियन सिटीजन होना चाहिए, एटीन ईयर्स ओल्ड होना चाहिए और खुद का एक मोबाइल फ़ोन होना चाहिए और साथ में एक मंथली इनकम सोर्स होना चाहिए। तो guys Kredit Apple loan application पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस फी के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ ये बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं और आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो गाइस जरूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा। और गाइस स्टेप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो guys Kredit Apple loan application को ओपन करने टाइम पहला इंटरफेस आएगा साइनअप का। साइनअप करने के बाद आप लोगों को कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करना होगा। बेसिक डिटेल्स फिल करने के बाद इस एप्लीकेशन की तरफ से जो भी डॉक्यूमेंट्स का रिक्वायरमेंट होता है उस हिसाब से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद प्रोवाइड करना होगा emergency contact number. Emergency contact number provide करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा bank details. Bank details fill करने के बाद आप लोगों को दिखाया जाएगा कि इतना तक की लोन का एलिजिबिलिटी मिल चुका है। तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं मुझे जो इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन का एलिजिबिलिटी मिला है टू थाउजेंड रुपीज़ और टेन डे प्रोवाइड किया गया है सिर्फ सेवन डेज के लिए। और प्रोसेसिंग भी काट के जो लोन अमाउंट बैंक खाते में रिसीव होगा one thousand two hundred rupees और नीचे आप लोगों को गेट your money now का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो पे क्लिक करने के बाद आप लोगों का एप्लीकेशन चला जाएगा अंडर रिव्यू पे। तो गाइस अभी बात ये कि अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिबिल अच्छा है, तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन मिल जाएगा। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं Kredit apple loan application की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन थ्री थाउजेंड से लेकर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड करता है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से टू थाउजेंड से लेकर थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक की लोन प्रोवाइड किया जाता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि एप्लीकेशन नाइन्टी वन डेज से लेकर वन हंड्रेड एटी डेज तक टेन डे प्रोवाइड करता है। बट गाइस ये एप्लीकेशन सिर्फ और सिर्फ सेवन डेज के लिए टेन डे प्रोवाइड करता है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही कम है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। और गाइस अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हैं तो आगे जाके आप लोगों को काफ़ी सारे प्रॉब्लम का सामना करना होगा। जैसे कि अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हो, लोन को टाइमली रिपेमेंट नहीं कर पाते हैं तो लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल करके आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर और साथ ही साथ फोटो के साथ गलत वर्ड का प्रयोग करके उस फोटो को कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पर सेंड करता है।
और इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है सिर्फ सेवन डेज़ के लिए। और इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है हैरेसमेंट और ब्लैकमेल। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन लेते हो, लोन के रिलेटेड किसी भी तरह की प्रॉब्लम होता है, फिर अगर आप लोग इस एप्लीकेशन के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस लोन एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर जो नंबर दिया गया है इस नंबर पर कॉल करेंगे तो ये बताया गया कि इस नंबर पर इनकमिंग कॉल फैसिलिटी नहीं है। और गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रोवाइड किया गया ईमेल पे अगर मेल करेंगे तो रिस्पॉन्स मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। तो गाइस अभी बात है कि Kredit apple loan application loan के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं। तो इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन अनसेफ और रिस्की होता है। अगर आप लोग इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेंगे तो आगे जाके क्या क्या हो सकता है नहीं हो सकता है, इस वीडियो के थ्रू ऑलरेडी आप लोगों को मैं बता चुका हूँ। और एक चीज़ अगर कोई ऑलरेडी इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेके फंस चुका है, यानी कि आप लोगों ने लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके आप लोगों को हैरेसमेंट किया जा रहा है, जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिट एंड न्यूड पिक्चर वायरल करने की धमकी दिया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का डेटा का मिसयूज़ किया जा रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप लोग उस एप्लीकेशन से डरिए मत, उस एप्लीकेशन की एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए, उस एप्लीकेशन के खिलाफ जाके एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और साथ ही साथ आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है, अगर मेरे नाम पे लोन रिपेमेंट के रिलेटेड किसी भी तरह की कॉल और एसएमएस आए तो आप लोग इग्नोर करें। और गाइस अगर इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल और एसएमएस करके परेशान कर रहा है तो गाइस इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का सोल्यूशन ये है कि आप लोग एप्लीकेशन की डेटा क्लियर करके एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दीजिए और आप लोग अपना जीमेल से कॉन्टैक्ट लिस्ट को हटा दीजिए। और गाइस आप लोग साथ ही साथ अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज तक ऑफ कर दीजिए। अगर उस नंबर पे WhatsApp अकाउंट है तो WhatsApp अकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। फिर जब आप लोग टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज के बाद अपना सिम कार्ड को ऑन कीजिएगा तो आप लोग खुद देखेंगे कि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन से कॉल आना बंद हो गया है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का और एक सोल्यूशन ये है कि आप लोग ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा। और गाइस अभी आप लोगों का मन में इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। गाइस क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए रिकवरी एजेंट घर पे आएगा? तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन इलीगल होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए कोई रिकवरी एजेंट घर पे नहीं आएगा। इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके हैरेसमेंट के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा। तो अगर इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन अनसेफ और रिस्की होता है और आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेके फंस चुका है, यानी गाइस आप लोगों ने लोन लिया, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए इस वीडियो के थ्रू ऑलरेडी आप लोगों को मैं बता चुका हूँ।
और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन रियल है या फर्जी है, आप लोग ऐसे पता कर सकते हैं। उस एप्लीकेशन की ईमेल एड्रेस चेकआउट कीजिए। अगर email address Gmail dot com, Yahoo dot com, Outlook dot com पर रहता है तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और गाइस साथ ही साथ उस एप्लीकेशन के एड्रेस डिटेल्स को जाके गूगल पे सर्च कीजिए। अगर उस एड्रेस पे उस एप्लीकेशन के नाम शो नहीं होगा तो वो सब लोन एप्लीकेशन फर्जी होता है। और गाइस आप लोग एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि गाइस अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन लेते हो और लोन को रिपेमेंट करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन के थ्रू रिपेमेंट कीजिए। अगर कोई WhatsApp पे मैसेज करके कहता है कि इस यूपीआई आईडी पे लोन को रिपेमेंट कर दीजिए तो आप लोग ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। अगर कोई WhatsApp पे मैसेज करके कहता है कि इस यूपीआई आईडी पे लोन को रिपेमेंट कर दीजिए, अगर आप लोग उस यूपीआई आईडी पे लोन को रिपेमेंट करेंगे तो आप रिपेमेंट किया है वो अपडेट नहीं किया जाएगा। फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा सकता है। और गाइस अगर आप लोग प्ले स्टोर में जाकर Kredit apple loan एप्लीकेशन के one star rating review checkout करेंगे तो हर एक रिव्यू पे ये कहा गया है कि Kredit apple loan एप्लीकेशन एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है। और गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के पॉजिटिव रिव्यू देख के आप लोग कभी भी लोन के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन के बारे में प्ले स्टोर में जितने सारे पॉजिटिव रिव्यू दिखने को मिलेगा खुद एप्लीकेशन वालों की तरफ से किया जाता है। और गाइस आप लोग एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले प्ले स्टोर में जाकर उस एप्लीकेशन के one star rating review checkout कीजिए और यूट्यूब पे भी उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपरली वर्क कर रही कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। तो गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और रिस्की होता है और आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है और लोन रिपेमेंट करने के बाद भी ये एप्लीकेशन अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए अगर आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है तो आप लोग इस एप्लीकेशन के खिलाफ एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस अगर किसी को लोन के रिलेटेड कोई इशूज़ या कोई प्रॉब्लम होता है, जैसे कि लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाता है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर किसी को अर्जेंट पैसे की जरूरत है, ज़्यादा लोन अमाउंट चाहिए तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को काफ़ी सारे आरबीआई रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस यही था आज का एक छोड़ा गई। तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।